तो हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि यूसुके ने कोइनमा के ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया था, जिसमें उसे ऐसा स्पिरिट डिटेक्टिव ह्यूमन वर्ल्ड में जाकर बुरे योकाई को मारते हुए स्पिरिट वर्ल्ड में भेजना था। और इसी शर्त के चलते यूसुके को मरने के बाद भी उसका शरीर वापस मिल जाता है और कोइनमा को मिल जाता है एक स्पिरिट डिटेक्टिव। और पिछले ही एपिसोड में हमने ये भी देखा था कि स्पिरिट वर्ल्ड के ही तीन सबसे खतरनाक ऑब्जेक्ट को तीन बुरे योकाई चुरा लेते हैं, लेकिन अभी के टाइम तक हमें बुरे योकाई के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया था। तो इस एपिसोड की शुरुआत एक प्लेग्राउंड से होती है, जहां पर हम लोग कुछ बच्चों को बहुत प्यार से खेलते हुए देख पाते हैं। साथ ही यहां पर पास में ही एक आदमी एक बेंच पर बैठा हुआ था, जिसके हाथ में एक सोल ऑर्ब था। अब उस ऑर्ब को अजीब तरह से हिलता देख इसके पास एक बच्ची आती है और इससे पूछती है कि आखिरकार ये क्या चीज़ है। लेकिन वो आदमी इस बच्ची की बात का कोई रिप्लाई नहीं करता और कुछ ही समय में यहाँ पर एक बहुत बड़ा तूफान आता है, जिसके तुरंत बाद ही सारे के सारे बच्चे ज़मीन पर मूर्छित होकर गिर जाते हैं। और अब वो बच्ची भी ज़मीन पर गिर जाती है और उसके शरीर से उसकी आत्मा निकलकर इस ऑर्ब के अंदर चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम लोग यूसुके को देख पाते हैं, जो कि स्पिरिट वर्ल्ड के अंदर कोइनमा के साथ अपनी स्पिरिट गन चलाने की प्रैक्टिस कर रहा था, जो कि इसकी स्पिरिट एनर्जी का सबसे खतरनाक हथियार होने वाला था, जिसकी मदद से ये कुछ ही समय में एक बुरे से बुरे योकाई को ख़त्म कर सकता था। पर काफ़ी सारी कोशिश करने के बावजूद भी यूसुके अपने स्पिरिट गन को चलाना नहीं सीख पा रहा था। तब कोइनमा इसका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए इसे उन तीन योकाई के बारे में बताता है जिन्होंने वो तीन ऑब्जेक्ट चुरा लिए थे। और अब यूसुके का मेन टारगेट भी यही था कि उसे कुछ भी कर कर इतना ज़्यादा पावरफुल बनना होगा कि वो उन तीनों योकाई को हराकर वो तीनों के तीनों ऑब्जेक्ट स्पिरिट वर्ल्ड में वापस ला सके। और अब इसीलिए कोइनमा इसे वापस से फोकस करने को बोलने लगता है, लेकिन तभी इन्हें पता चलता है कि एक जगह पर काफ़ी सारे बच्चों की आत्मा चोरी हो गई है, जो कि उसी एरिया में था जहाँ पर यूसुके रहा करता था। और इस इंसिडेंट के बारे में पता लगते साथ ही कोइनमा और साथ ही बॉटन को इस चीज़ का तो समझ में आ गया था कि हो ना हो उन तीनों ऑब्जेक्ट में से ही किसी एक ऑब्जेक्ट का यूज़ हुआ है ताकि इन सभी बच्चों की आत्मा को चुराया जा सके। इसीलिए तब बॉटन तुरंत ही यूसुके के साथ उसी हॉस्पिटल में जाती है जहां पर सभी बच्चों को भर्ती कर कर रखा गया था। और अब उस हॉस्पिटल में पहुंचने के बाद यूसुके जब उन सभी बच्चों की हालत देखता है तो उससे रहा नहीं जाता और वो डिसाइड करता है कि वो इन सभी बच्चों की आत्माओं को वापस लेकर आएगा। और यही सब सोचता हुआ ये तुरंत ही निकल जाता है उस योकाई को ढूंढने के लिए जिसने उन सभी बच्चों की आत्मा को चुराया था। लेकिन इसके ओवर कॉन्फिडेंस को देखते हुए बोटन इसे रोकने की कोशिश करती है और इसे याद दिलाती है कि ये अभी स्पिरिट गन चलाना भी नहीं सीखा है। जवाब में यूसुके इसे इतना बोलता है कि उस योकाई को हराने के लिए मुझे स्पिरिट गन की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए तो मेरे पंचेज ही काफ़ी हैं। इतना बोलकर ये यहाँ से निकल जाता है। अब जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि उस ड्रैगन फ्लाई डीमन की वजह से कुआबारा और साथ ही इसके दोस्तों को भी काफ़ी ज़्यादा चोट आई थी और वो सभी भी इसी हॉस्पिटल में एडमिट थे। यहाँ पर कुआबारा इन सभी लोगों की इस हालत का जिम्मेदार खुद को मान रहा था, क्योंकि उसे लग रहा था कि अगर वो थोड़ी और हिम्मत दिखाकर लड़ता तो शायद वो उस डीमन को हरा देता। तब यहाँ पर कुआबारा इन सभी लोगों से माफ़ी मांगता है, लेकिन तभी इसकी नज़र यूसुके पर पड़ती है जो कि अपने आप में ही बातें करता हुआ जा रहा था।
दरअसल ये बॉटन से बात करता हुआ जा रहा था, पर कुआबारा को बॉटन नहीं दिखती, इसीलिए इसे लगता है कि यूसुके खुद से ही बात करता हुआ चला जा रहा है। कुआबारा यूसुके के पास भागता हुआ जाता है और इससे पूछता है कि आखिरकार ये पिछली रात उस बच्चे को इतनी बेरहमी से क्यों मार रहा था। जवाब में यूसुके इसे बताता है कि उस दिन उस लड़के के अंदर एक योकाई घुस गया था, जिसे निकालने के लिए ही मैं उसे इतनी बुरी तरह से मार रहा था। पर भूत प्रेतों पर तो कौन ही विश्वास करता है, इसीलिए कुआबारा के दोस्तों को भी लगने लगता है कि शायद यूसुके पागल हो गया है। और अब इसीलिए वो यूसुके का मजाक बना ही रहे थे, पर इतने में ही बॉटन यूसुके को यहाँ से खींचकर ले जाती है। तब कुआबारा को लगने लगता है कि शायद यूसुके योकाई के बारे में सच बोल रहा था। वहीं हम लोग यूसुके और बॉटन को देख पाते हैं जो कि बातें करते हुए एक घर की छत पर आ गए थे, जहां पर पहुंचने के बाद बॉटन इसे बताती है कि उन तीन योकाई जिन्होंने वो सारे के सारे ऑब्जेक्ट चुराए थे, गोकी उनमें सबसे ज्यादा खतरनाक है, जो कि लोगों की आत्मा चुरा कर खाया करता था और हो ना हो उन सभी बच्चों की आत्मा भी उसी ने ही चुराई होगी। और अब इतने सारे योकाई के बारे में सुनने के बाद यूसुके को ये तो पता चल गया था कि ह्यूमन वर्ल्ड में भी काफ़ी सारे योकाई आ चुके हैं। तब जाकर बॉटन इसे उस वॉल के बारे में बताती है जो कि स्पिरिट वर्ल्ड वालों ने डीमन वर्ल्ड और साथ ही ह्यूमन वर्ल्ड के बीच में बनाई थी। जिसके बाद गोकी को ढूंढने से पहले यूसुके पेट पूजा करने के लिए कीको के रेस्टोरेंट में जाता है, जहां का रामेन इसे बहुत ज़्यादा पसंद था। यहाँ पर इसकी मुलाकात मसारू से होती है, जो कि उस दिन इसकी जान बचाने के लिए इसे शुक्रिया कहता है, पर यह अभी भी काफ़ी ज़्यादा परेशान था क्योंकि इसके ही काफ़ी सारे दोस्तों की आत्मा गोकी ने चुरा ली थी। और अब इसको इस तरह से परेशान देख यूसुके अपना खाना छोड़कर इसके साथ पहले उस पार्क की तरफ जाता है जहां पर वो सारा का सारा कांड हुआ था। लेकिन जब तक ये मसारू की सोसाइटी में पहुंचता है तब तक वहां पर गोकी ने और भी काफ़ी सारे बच्चों की आत्मा चुरा ली थी। और अब गोकी यहाँ से जा ही रहा था, इतने में ही यूसुके उसे देखकर उसका पीछा करने लगता है। और अब ये लोग एक जंक यार्ड में पहुंचते हैं जहां पर गोकी अपनी ट्रू फॉर्म में आता हुआ यूसुके के ऊपर बहुत बुरी तरह से लात घूंसे बरसाने लगता है। लेकिन यूसुके भी अपनी पूरी हिम्मत के साथ इससे लड़ाई कर रहा था और अब ये दोनों एक दूसरे को बहुत बुरी तरह से मारने लगते हैं। अब क्योंकि गोकी सच में बहुत ज़्यादा ही पावरफुल था तो वो यूसुके को घायल कर कर उसकी गर्दन से पकड़ लेता है। और अब ये इसकी जान लेने ही वाला था, इतने में ही यहाँ पर मसारू पहुंच जाता है, जिसे देखने के बाद गोकी का ध्यान भटक गया था। और क्योंकि ये बच्चों की ही आत्मा खाया करता था इसीलिए ये मसारू की तरफ बढ़ता है और उसकी आत्मा को निकालकर खाने की कोशिश करने लगता है। यूसुके को ये सब देखने के बाद बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है और वो भागता हुआ गोकी के मुंह में एक लकड़ी का टुकड़ा फंसा देता है। और जितने गोकी उस लकड़ी के टुकड़े को हटाने की कोशिश कर रहा था उतने में ही यूसुके अपने हाथ में स्पिरिट गन बनाकर उसके मुंह पर ही फायर कर देता है। और अब गोकी का खेल खत्म हो गया था। तब सारे के सारे बच्चों की आत्मा जो भी गोकी ने चुराई थी वो उस ऑर्ब से निकलकर उन सभी बच्चों के शरीर में वापस चली जाती हैं। यहीं पर हम लोग उन तीन योकाई में से एक और योकाई को देख पाते हैं जिन्होंने वो ऑब्जेक्ट चुराए थे।
जो कि यूसुके और साथ ही गोकी की लड़ाई को देख रहा था। इन दोनों की लड़ाई खत्म होते ही ये यहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ हम लोग तारुबाने को देख पाते हैं जिसने एक योकाई को कैद कर कर रखा हुआ था और उसका नाम था युकीना, जो कि जब रोती थी तो इसकी आंखों से मोती टपकते थे। और क्योंकि तारुबाने उन मोतियों को बेचकर पैसे कमाना चाहता था इसीलिए वो इसको हर्ट करता है, जिसके बाद ये एक मोती को लेकर यहाँ से चला जाता है। अब तारुबाने के जाने के बाद यहाँ पर हम लोग एक गार्ड को देख पाते हैं जो कि युकीना के घाव पर पट्टी लगाता है और इससे बोलता है कि वो जल्दी ही इसे यहाँ से निकाल लेगा क्योंकि इसमें इसे इसकी बहन नजर आती है। तब युकीना यहाँ पर थोड़ा सा स्माइल करती है और दूसरी तरफ हम लोग हेई को देख पाते हैं जो कि अपने माथे पर एक ब्लेड की मदद से कट लगाता है। ये ब्लेड उन्हीं तीन ऑब्जेक्ट में से एक था जो कि स्पिरिट वर्ल्ड से चुराए गए थे। दूसरी तरफ हम लोग यूसुके और बोटान को देख पाते हैं जो कि कुरामा के बारे में बातें कर रहे थे, जो कि वही योकाई था जो कि यूसुके और साथ ही गोकी की लड़ाई को देख रहा था। यूसुके को बोटान से बात करके ये पता चलता है कि कुरामा के पास मिरर ऑफ डार्कनेस है जो कि पूर्णिमा की रात को किसी की भी इच्छा को पूरा कर देता है, भले ही वो अच्छी इच्छा हो या फिर बुरी। और इसके बारे में थोड़ी देर और बात करने के बाद बोटान यहाँ से गायब हो जाती है, जो सब कुआबारा भी देख रहा था, मतलब कि वो बोटान को देख सकता था। और ये सारी चीज़ें देखने के बाद उसका तो माइंड पूरा हिल जाता है। लेकिन यूसुके को ये बात नहीं पता चलती कि कुआबारा इसका पीछा कर रहा था। तब ये आगे की तरफ जाने लगता है और रास्ते में ही इसकी नज़र कुरामा पर पड़ती है, जिसे देखकर यूसुके इसका पीछा करने लगता है। और ऊपर स्पिरिट वर्ल्ड में हम लोग देख पाते हैं कि कोइनमा इस बात को समझ जाता है कि कुरामा चाहता है कि यूसुके उसका पीछा करे। अब कुरामा का पीछा करते हुए यूसुके पहुंचता है एक हॉस्पिटल में, जहां पर वो देखता है कि कुरामा का असली नाम सुइची है, जो कि यहाँ पर अपनी माँ से मिलने के लिए आया हुआ था, जो कि हॉस्पिटल में ही एडमिट थी। तब उसकी माँ को लगता है कि यूसुके भी सुइची का ही दोस्त है, इसीलिए वो उससे भी बहुत प्यार से बात करती हैं। और अब अपनी माँ से मिल लेने के बाद कुरामा थोड़ी देर के लिए यूसुके के साथ बाहर जाता है। और यहाँ पर इन दोनों की बातों से हम लोग ये जान पाते हैं कि आज से सत्रह साल पहले कुरामा बस एक योकाई था जिसके ऊपर एक बहुत बड़े योकाई ने हमला कर दिया था। और तब उस योकाई से बचने के लिए मैंने एक प्रेग्नेंट लेडी के पेट में पल रहे बच्चे में खुद को डाल दिया। मैंने सोचा था कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा और मेरी शक्तियां मुझे वापस मिल जाएंगी तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा, पर जब मेरे को पता चला कि माँ की तबीयत खराब है तो मैं यहीं पर रुक गया। और डॉक्टर का उनके बारे में इतना कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो बस एक महीने तक ज़िंदा रह सकती हैं, और इसीलिए मैंने मिरर ऑफ डार्कनेस को चुराया ताकि मैं उनकी लाइफ को बढ़ा सकूं। जैसे ही मेरा काम पूरा हो जाएगा वैसे ही मैं मिरर ऑफ डार्कनेस को वापस कर दूंगा। अब ये सारी बातें कुआबारा भी छुपकर सुन रहा था। और दूसरी तरफ हम लोग स्पिरिट वर्ल्ड में देख पाते हैं कि बोटान भी कुरामा की सारी बातों को सुनने के बाद रोने लगती है। अब यूसुके भी कुरामा की बात को मान जाता है और सीधा पहुंचता है कीको के रेस्टोरेंट में, जहां पर ये रामेन खाते हुए इससे पूछता है कि क्या कोई बुरा इंसान अच्छा बन सकता है।
जवाब में कीको इसे बोलती है कि हाँ बिल्कुल, अगर तुम दूसरों के नज़रिए से देखो तो तुम्हें लोग बहुत ज़्यादा बुरा मानते हैं, पर जो तुम्हारे बारे में जानते हैं उन्हें ही पता है कि असल में तुम कैसे हो। और अब इस बात को थोड़ी देर सोचने के बाद यूसुके कीको के आंसर से पूरी तरह से सेटिस्फाई होता है। और अभी अपने रामेन को खाने ही वाला था, इतने में ही यहाँ पर बोटान पहुंच जाती है जो कि जल्दबाजी में इसे बाहर बुलाती है। फिर जब यूसुके बाहर जाता है तो बोटान इसे बताती है कि मिरर ऑफ डार्कनेस के बारे में कोइनमा ने तुम्हें पूरी बात नहीं बताई थी, उसने बस इतना बताया था कि वो इच्छाओं को पूरा करता है, लेकिन इच्छाओं को पूरा करने के साथ साथ वो उस इंसान की जान ले लेता है जो कि उससे विश मांगता है। और आज पूर्णिमा की रात है, इसीलिए तुम्हें जल्द से जल्द कुरामा के पास पहुंचना होगा ताकि तुम उसकी जान को बचा सको। अब इस बात को जानते ही तुरंत ही यूसुके हॉस्पिटल की तरफ भागने लगता है। तब कुवाबारा इसे रोकने की कोशिश करता है क्योंकि उसे लग रहा था कि योकाई बुरे होते हैं, लेकिन यूसुके इसकी बात को नहीं सुनता और सीधा हॉस्पिटल की तरफ भागने लगता है। तब कुवाबारा भी इसके पीछे भागता है और वहीं हम लोग कुरामा को देख पाते हैं जो कि अपनी विश मांग चुका था और इसीलिए इस रूम में अजीब तरह का बवंडर आने लगता है। इतने में ही बाहर यूसुके पहुंच जाता है जो कि इस बवंडर के अंदर आने की कोशिश कर रहा था। कुवाबारा इसे वापस से रोकता है क्योंकि वो चाहता था कि वो यूसुके को एक बार लड़ाई में हराए, क्योंकि अगर यूसुके यहाँ पर मर जाता है तो कुवाबारा का ये सपना कभी भी पूरा नहीं हो पाएगा। पर यूसुके इसे धक्का देता है और तुरंत ही घुस जाता है उस बवंडर के अंदर, जहाँ पर ये पहले कुरामा को रोकने की कोशिश कर रहा था, पर कुरामा पहले इसकी बात को नहीं सुनता। लेकिन बाद में यूसुके कुरामा को ये बात बोलकर मना लेता है कि उसकी माँ कभी भी उसकी मौत को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी और बाद में वो एकदम जिंदा लाश की तरह ही हो जाएंगी। और तब इसीलिए कुरामा इसकी बात को मान जाता है और मिरर ऑफ डार्कनेस को बंद करने के लिए यूसुके को अपनी आधी जिंदगी मिरर ऑफ डार्कनेस को देनी पड़ती है। तब सब कुछ वहीं का वहीं रुक जाता है और अब कुरामा अपनी माँ की हालत को देखकर डिसाइड करता है कि वो अपनी माँ के पास तब तक रहेगा जब तक इसकी माँ को कुछ हो ना जाए। और अब ये सारी बातें एक योकाई के मुंह से सुनकर कुवाबारा को भी समझ में आ जाता है कि कुछ योकाई अच्छे भी होते हैं, इसीलिए तब कुवाबारा यूसुके से माफ़ी मांगता है और ये दोनों यहाँ से निकल जाते हैं। वहीं हम लोग हेई को देख पाते हैं जिसके पास भी वैसा ही सेम आंसू था जो कि युकीना की आंखों से गिरा था। तब वो अपनी थर्ड आई की मदद से उस दूसरे आंसू के बारे में पता लगाता है जिसको तारूबाना के लोग एक गाड़ी में लोड कर कर लेकर जा रहे थे। और अब उस आंसू के बारे में पता चलते ही वो भागता हुआ उस गाड़ी के पास जाता है और उसे दो टुकड़ों में काट देता है। फिर ये इस आंसू को लेकर यहाँ से निकल जाता है। दूसरी तरफ जब तारूबाने को इस बारे में पता चलता है तो वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ गया था, इसीलिए वो तुरंत ही साकियो को कॉल कर कर अपनी डील को कैंसिल करने वाली बात करने लगता है। तब साकियो इससे बोलता है कि आज के बाद तुम्हारे ऊपर कोई भी योकाई अटैक नहीं करेगा और साथ ही तुम युकीना को मेरे पास ले आओ क्योंकि मुझे पता है कि किस तरह से उसके आंसू निकलवाने हैं। और अब इस बात को सुनने के बाद तारूबाने इस चीज़ के लिए मान जाता है। हम लोग साकियो को देख पाते हैं जो कि अपने पास तगुरो को बुलाता है जिसके कंधे पर एक अजीब सा इंसान बैठा हुआ था।
और अब हम लोग तागुरो का फर्स्ट लुक देख पाते हैं और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। तो उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मज़ेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोस लाता रहूँगा। खैर तब तक के लिए टाटा और गुड बाय।